Bihar के बाहुबली नेता Anand Mohan सिंह की रिहाई के खिलाफ याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार से जवाब मांग लिया है। दो हफ़्ते में रिहाई से जुड़ा सारा रिकॉर्ड देने को कहा है। याचिका थी दिवंगत आईएएस जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया की। दो हफ़्ते बाद सुप्रीम कोर्ट मामला आगे सुनेगा। इसी मुद्दे की बात लीगल विद सहगल में। Anand Mohan सिंह की रिहाई पिछले महीने हुई है। उन्हें उम्र कैद की सजा मिली थी, लेकिन जेल नियमावली में बिहार सरकार ने कुछ बदलाव किया, जिसके चलते उनकी रिहाई का रास्ता साफ़ हो गया। यहाँ पर यह भी बताना ज़रूरी है कि निचली अदालत से Anand Mohan सिंह को फांसी की सजा मिली थी, जिसे बाद में हाईकोर्ट ने उम्र कैद में बदला था। मामला उन्नीस सौ चौरानवे का है, जब बिहार के गोपालगंज ज़िले के डीएम रहे जी कृष्णैया की हत्या हो गई थी। इस मामले में Anand Mohan सिंह को 2007 में निचली अदालत ने फांसी की सजा दी थी। बाद में यह सजा उम्र कैद में बदली और आखिरकार इस साल अप्रैल के महीने में बिहार सरकार ने जब जेल नियमावली में बदलाव किया और उस व्यवस्था को हटा दिया जिसके चलते किसी सरकारी अधिकारी की हत्या करने वाले व्यक्ति को कम से कम 20 साल जेल में बिताना ज़रूरी होता था, उसके बाद ही उसकी रिहाई पर विचार हो सकता था। जब ये नियम हट गया बिहार सरकार की नई व्यवस्था पर, जब ये नियम हट गया उसके बाद Anand Mohan सिंह की रिहाई का रास्ता खुल गया और उन्हें इस आधार पर रिहा कर दिया गया कि उन्होंने 14 साल से अधिक का समय जेल में बिताया है। इसके खिलाफ उमा कृष्णैया, जो कि दिवंगत जी कृष्णैया की पत्नी है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। याचिका लगी थी जस्टिस सूर्यकांत और जस्टिस जेके माहेश्वरी की बेंच के सामने। याचिका में ये कहा गया है कि जिस व्यक्ति को फांसी की सजा मिली हो, उसकी सजा को अगर बाद में ऊपर की अदालत उम्र कैद में बदल देती है तो कम से कम उसे आगे रिहाई में रियायत नहीं मिलनी चाहिए, उसको आजीवन कारावास में रखना चाहिए। वैसे भी 2012 में ये जेल नियम वैसे भी 2012 में यह जेल नियमावली बनी थी कि सरकारी अधिकारी की हत्या के मामले में कम से कम 20 साल तक जेल में रहना ही होगा, उसके बाद ही रिहाई पर विचार हो सकता है। लेकिन सिर्फ इस व्यक्ति को राहत देने के लिए बिहार सरकार ने नियमों में बदलाव कर दिया और आखिरकार वो बाहर आ गया है। जजों ने थोड़ी देर तक उमा कृष्णैया के लिए पेश हुए वरिष्ठ वकील सिद्धार्थ लूथरा की दलीलों को सुना और कहा, हम नोटिस जारी कर रहे हैं। सिद्धार्थ लूथरा ने ये अनुरोध भी किया कि चूंकि समर वेकेशन यानी गर्मी की छुट्टियां सुप्रीम कोर्ट में आने वाली हैं और ये व्यक्ति रिहा हो चुका है, ऐसे में मामले की सुनवाई की अगली तारीख जल्द लगाई जानी चाहिए। जजों ने कहा, ठीक है, हम दो हफ्ते का समय दे रहे हैं बिहार सरकार को जवाब देने के लिए और बिहार सरकार रिहाई से जुड़ा सारा रिकॉर्ड हमारे सामने रखे, हम उसे एग्जामिन करना चाहते हैं, हम उसे देखना चाहते हैं। तो बिहार सरकार को नोटिस जारी हुआ है, बिहार सरकार सारा रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट में रखेगी कि कैसे नियमों में बदलाव हुआ और किस कारण से रिहाई की गई Anand Mohan की। Anand Mohan सिंह को भी नोटिस जारी हुआ है ताकि वो अपना बचाव कर सकें, अपनी रिहाई को सही बता सकें और केंद्र सरकार को भी नोटिस जारी हुआ है। हालांकि जेल नियमावली राज्य सरकार का विषय होती है, लेकिन क्योंकि समय-समय पर केंद्र सरकार भी इससे जुड़े निर्देश जारी करता रहता है, ऐसे में केंद्र को भी नोटिस जारी किया गया है उमा कृष्णैया की याचिका पर। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने आज अनुमति दी है पूर्व आईएएस और पूर्व केंद्रीय मंत्री के जे अल्फोंस को भी अपना पक्ष रखने की। वरिष्ठ आईएएस रह चुके के जे अल्फोंस अब रिटायर हो चुके हैं, बाद में वो केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं। उन्होंने इस हैसियत से इस मामले में कोर्ट की सहायता करने की अनुमति मांगी थी और उन्होंने भी चुनौती दी थी कि जेल नियमावली में इस तरह से बदलाव नहीं किया जाना चाहिए। इसे सुप्रीम कोर्ट ने मान लिया है, उनकी याचिका को भी स्वीकार कर लिया है और उन्हें भी पक्ष रखने की अनुमति दे दी है। तो दो हफ्ते बाद मामला सुनवाई के लिए लगेगा। अगर सुप्रीम कोर्ट को ऐसा लगेगा कि Anand Mohan सिंह की रिहाई में नियमों की हेराफेरी हुई है, गलती हुई है बिहार सरकार से, तो हो सकता है उनकी रिहाई खटाई में पड़ जाए।